Hello friends, welcome back to my channel. मेरा नाम है शाहूल और आप देख रहो Let's Sit and Play. आज का गेम काफी कास है और हमारे फैमिली में हमेशा यह खेलते रहते हैं. जो बहुत ही मज़ा था हमारे फैमिली को खेलते हुआ और आज का गेम है Karma. यह यह गेम का खेल लेक्लिये आपको 8 plus 8 चाहिए और 2-6 प्लेयर खेल सकते हैं. यह गेम एकदमसिम्पल ने. जो भी प्लेयर, टेबल काड और अपने आच के काड को refund को डिस्कार कर देता है, फिनिश कर देता है. इस जो जिन गेम को खेलन Cafuse I am I am I Gesch. खेल लेके लिए हमें काफी मज़ा आता है और इस गेम में कभी भी आप प्रेडिक नहीं कर सकते हैं कि कौन सा प्लेयर जीत रहा है अपको लगता हुआ कि आपके आथ के आवर टेबल के काड़ फिनिश हो रहे हैं बड एंड टाइम पे कोई भी एक काड़ जो है इसमें गिव एंटायर पाइल टू अफ्रेंड करके काड़ है सारे कार्ड जो उस player's को मिल जाता है तो players अपने हाँ के कार्ड को finish करते रहता है तो यह काफी twist and turn वाला type का game है और हमें काफी मज़ा आता है और काफी जगर्दे भी है तो यह बहुत sweet सा जगर्डा है तो बहुत मज़ा आपको भी देखने के लिए और चलिए देखते हैं इसे किलते कैसे कर माग हो अभी हम देखेंगे इस गीम का कंपोनेंट इस गीम में सिर्फ आफको 60 कार्ट्समि surrounds मिलेंगे इस डेक में चो है numbers card मिलेंगे चार अलग अलग कर Interiors कर्मा लेकिन नमबर कार्ड जो है वो 1 से लेकर 16 तक लेगे 1,2,3,4,5,6 से लेकर 16 तक लेगे अभी हम देखेंगे इस गीम का सेटप अभी डीलर क्या करेगा इस कार्ड को अच्छे शफल करके जितने भी प्लेयर्स केल रहे हैं उन सभी को 3-3 कार्ड दे देगे प्लेयर्स क्या करेगे अपने सामने यह जो 3 कार्ड से अपने सामने % करके रखेंगे उसके बाद फिर से यह सेंटर में से यह deck उटाइए और छे और कार्ड दे दिजेए बागे कि बचे हुए कार्ड इसको आभी आप रखण देजीए जिएली उटा सके एसके, सभी प्लेयर्स अपने चार्ड लेंगे, याद रखें ये कार्ड लखता है, वो कार्ड आप अपके, इन face-down कार्ड के उपर, face-up करके आप रन दीज्ग, तो सारे प्लेयर्स ऐसे ही करेंगे, आप चाहे तो यहां पर face up card में कोई भी karma card भी रख सकते हैं बागे कि जो card से अभी यह आपका hand card हो जाएगा अभी हम देखेंगे इस game को खेलते कैसे हैं rule यह कहता है कि dealer के left side से जो भी player भाइटा रहेगा वो पहला player होगा अपने turn में करना क्या है पहला option पहला अगर player है तो सबसे पहला है अपने हाथ से कोई भी एक card आपको face up करके discard कर देना है उसके बाद हाथ में सिर्फ 2 card भचे तो वापस से 3 card आपको करना है सारे players ऐसे ही करेंगे जबी भी आपके card केलोगे या 2 card केलोगे उसके बाद वापस से आपको 3 card आपके आद में होना चाहिए आपके turn के end में अभी यहाँ पर कुछ rules है rule यह है कि जब यहाँ पर कोई भी face up card जो है तो players जो है same number डाल सकता है या तो इससे बड़ा number डाल सकता है यहाँ पर आभी आप इसके पास 3, 4 और 8 है 3 number नहीं डाल सकते हैं इससे क्यूंकि 4 से छोटा है 3 number इसके बाद यह चाहे तो यह 8 number का card भी दाल सकता है अब सारे players ऐसे करेंगे clock wise ऐसे करेंगे उसके पास एक card कतम हो गया तो एक card ले लेगा अब आम लोग देखेंगे दूसरा option कि अगर आपके पास कोई भी दो card है जो same number का जो discarded pile में है वो आप चाहे तो दोनों card एक साथ आप डाल सकते हो अब जब यहां पाड same number के 3 cards अगर back to back गिर जाता है तो यह सारे discarded pile हो जाएगा game के बाहर यह card अभी इस्तमाल ले होगा यह game के बाहर हम लोग रग देंगे या फिर आपके आद से दो बड़े number भी खेल सकते हो अगर आपके पास तीन अगर 10 number के cards अगर होते हो तो तीन card से एक साथ कहल सकते हो सिर्फ आपको maximum आप तीन card आपके आथ से कहल सकते हो उसके बाद आपके आथ को वापसे फिल कर देना है तीन card से याद रखिए जो center में जो discarded card है वो सिर्फ बड़े होने चाहिए मतब जो suppose आपके आप में 2 और double 3 cards है तो आप कोई भी cards नहीं कहल सकते हो इसके अपर इसके अलावा अगर आपके पास कोई karma card होता तो शायद खेल सकते हो लेकिन अगर आपके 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 नहीं है तो क्या करना है आपको सारे discarded pile अगर आपके उठाना है यह आपका बन जाएगा अ इसके बाद आपका turn भी finish हो जाएगा फिर next player का turn आएगा next player कोई भी card खेलेगा आपने हाँ से याद रखिए आपके पास अगर तीन से ज्यादा card हो तो आप यहाँ पर drop aisle में से कोई भी card आप उठाने सकते हो for example अगर आप यह card कहलते हो तो यहाँ से कोई card नहीं उठाना है जब तक आपके पास तीन से कम card हो जाते हैं तभी आप उठा सकते हो अब यह हम लोग देखेंगे सबसे पहले bottom सब तो करना कि आपको सिधा कार्ड फेकना है यह आप डिसकार्ड करना है उसके बाद यह इसके bottom में जो bottom में जो card है वो उपर हो जाएगा और आपका turn कतम हो ज एक कार्ड कर्मा कर्ड करte आपके रखना यह आपके कार्ड करके नहीं रखना यह आईसे क्या रेगा जैसे जैसे यह card खेलते रहेगा, आपका face up card यहाँ पर खेलते जाता रहेगा, उसके बाद आपको bottom card खेलना है, ऐसे नहीं है कि अगर यह reveal हो गया, तो यह card पहले खेलना है, face up card फर्स बोला गया है, तो face up card पहले यह दोनों card को discard करना होगा, इस action को करने के लिए, आपको पह card, I give the pile to a friend, आपको यहाँ पर discard नहीं करना होगा, यह आपको गेम से बाहर करना होगा, यह सिर्फ एक बार ही इस्तमाल होगा, एक card, तो यह game से बाहर हो जाएगा, और चाहे तो यह card आप किसी भी players को आप दे सकती हो, और उनके end card में यह card शामिल हो जाएगा, ऐसे आप खे बिना देके face down card में से कोई भी एक card आपको लेना है, और अगर वो card इसे छोटा रहा, तो यह सारे pile आपको उटाना पड़ेगा, नहीं तो अगर आपका card बढ़ा रहा, तो आप discard कर दो कि यह दोनों card ऐसे गएसे लेगा, याद रगे, गेम के पूरे time पर आपको face down card आपको आपको यह गेम काफी मजा आया रहेगा, इसके बाद आम लोग एक gameplay का वीडियो दाने हमाले है, तो आपको काफी tier हो जाएगा, यह गेम को खेलते कैसे है, तो अगर आपको यह वीडियो अगर अच्छा लागा है, तो प्लीस लाइक कीजिए, और इस चैनल को प्लीस सब्स हमें भी हम लोग काफी stories दलते रहते हैं, और updates भी आपको मिलता रहेगा, क्या-क्या games आने वाले हैं, तो आप प्लीस इंस्टा भी जाईए, और वहाँ पर भी हमें फॉलो कीजिए, बस देखते रहेजे हमारा channel, let's sit and play, thanks for watching.